नमस्कार दोस्तों आपका बहुत बहुत श्वागत है आपके अप्टेचर इस ट्रॉक्स बाजार में इस परीव हम बात करेंगे एस्ट्रल सेर के बारे में इसमें कपलीट टेखनीकल आइलाइसिस जानेंगे किस प्राइस लेपल को बाय करना चाहिए अगर हम एस्ट्रल की बाध करें तो यहां पर एक ये रावंडिंग बॉटम फॉर्म कर रहा है तो ॅसेस ब्लांग टर्म के लिए रहां बॉंट्म पैटरर क यहां आपर रौंडी बॉटम कई तरीके से आप देख सकते हैं अगर हम भी आपा बात करा था लेकिए यहां पर बॉटम ले इस तरह सरह से यह बॉटम बनाया कि यहां पर बात करा थे एक कप एंड हैंडल का पैटन भी बंदा है नंगी का पैटन भी बंदा है याँ पर राइन टर्म का फोर्मेशन हो दो नहीं के बैटेर से इस सिर चाहिशने कमेंड कापे सौलीड हो Championship गशेचे। पे बधारमी स्था क्कुरक करा दें सरक C आप breakout देके निकल रहा है, तो यह stocks काफी अच्छे लेवल पर है, जहाँ पर आप इसको buy कर सकते है, stock loss जस्ट आपको यहाँ पार 1700 के नीचे closing basis रखना है, तो काफी बेटीड होगा, आप इस stock को buy करके चल सकते है, साथी साथ बात करें, यहाँ पार जो इसका resistance लेवल है, वो है 216, मतलब 2200 रुपया इसका पहला target होगा, सौट टर्म के लिए, फिर 2500 रुपया होगा इसका दूसरा target, वहीं बात करें, इसमें एक trend line भी है, तदिकि इस तरह से यह trend line है, इस trend line को अगर यह breakout करता है, तो हमें फिर काफी अच्छा momentum इस stocks में देखने मिलेगा, साथी साथ यहां पाँ volume की बात है, यह यह volume भी काफी अच्छा है, इस candle पर volume भी काफी supported है, प्राइस momentum के साथ साथ, यह stock अभी काफी अच्छे level पर आप इसको buy करके चल सकते हैं, काफी बहतरीन होगा, अगर आप इसको अभी buy करते हैं, तो fundamentally काफी solid stocks हैं, तो उम्मिद करते हैं कि यह video आपको पसंद आए होगा, वीडियो को like और share कीजेगा, चैनल को subscribe कर लेजेगा, और इस तरह के टेक्रिंग analysis जो है, different stocks का हम लेकर आती रहेंगे,